So what's up guys, अब आपका वर्ल्ड कप स्टार्ट होने वाला है। इंडिया बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है एंड I am sure उन्हीं से इंस्पिरेशन लेके आप भी बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हो, right? So we are all poised to win this world cup. वैसे you are going to win this ICAI का world cup by clearing your examinations. इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ कुछ पाँच चीजें डिस्कस करूँगा जो मेरे टेन इयर्स के एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैंने लिखी है that these are the things that you should follow when you are just in you know in a zone जहाँ पे फिफ्टीन डेज के अंदर एग्जाम स्टार्ट भी होने वाले हैं एंड ग्रुप वन कुछ लोगों का कंप्लीट भी होने वाला है। So please follow these fifteen, these five steps and I am sure it will be very very helpful to you. तो सबसे पहले गाइस, पोर्शन पेंडिंग है, होता ही है, दैट्स एब्सोल्युटली ओके। उसके वजह से don't try new things now. अब टाइम है रिवाइज करने का, अब टाइम है आपका वो जो दो दो दिन में कुछ चीजें आपको कंप्लीट करनी है उसके ऊपर बहुत ज्यादा जो चीज बच गई है उसके ऊपर दिमाग मत लगाओ, ठीक है? ठीक है, we have done our best. जो पोर्शन पेंडिंग है या जो कभी देखा ही नहीं है, please do not try those new things now. Unnecessarily आप अपने आप को और फर्स्ट में डालोगे। सो, जो किया है अच्छी तरह से उसको रिवाइज कर लो। Even if you have done seventy percent, eighty percent things well, I think बहुत अच्छे लेवल पे हो आप, उसी को अभी और स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। डोंट स्ट्रेस ओवर पास्ट, ये सोच के कि अरे यार काश मेरे को और दस दिन मिल जाते। ये हर स्टूडेंट को लगता है, ये हर इंसान को लगता है, काश मेरे को और थोड़ा टाइम मिल जाता या काश मैंने वो टाइम पे थोड़ा और पढ़ लिया होता। That's okay, now it's gone, it's gone. अपने कॉस्टिंग में एक सिंपल फंडा है, संक कॉस्ट का कोई रेलेवेंस नहीं है, वैसे ही संक टाइम का कोई रेलेवेंस नहीं है। अब उस पर सोच के और टाइम वेस्ट ना करके let's focus on the new things. Please मैं, मैं चाहूँगा एक एक पर्सन जो ये वीडियो देख रहा है कमेंट बॉक्स पे लिखो that yes now I am focusing only on the positive aspects. बस अब आपका ध्यान होना चाहिए ये तीन चीजों के ऊपर, eat, study, sleep, repeat. Eat well, बाहर का खाना बंद, बिकॉज you नो अननेसेसरीली फिर कुछ गड़बड़ नहीं होना चाहिए। सो इसलिए eat healthy food, study well, that is but obvious, but also take care of your sleep. Seven to eight hours, seven hours at least एक एवरेज रखो स्लीप का, ठीक है। यू कैन स्प्लिट इट के भाई आफ्टरनून में आप one, one and half hours हो सकते हो, बाकी टाइम पे around five, five and half hour का आप शेड्यूल रख सकते हो एंड फॉलो दैट। मतलब अभी क्या है पता है क्या, टू टू फाइव आपके एग्जाम्स है, तो आप लोग का एक शेड्यूल सेट कर लो सो दैट जब एग्जाम आए तब तक आप लोग का एक मोमेंटम सेट हो गया होगा वो पर्टिकुलर टाइम के लिए। तो खाना क्या खा रहे हो that should be fixed, study timing, sleep timing, all of this, just just follow this. ये मैं बोल रहा हूँ आपको, ये जो चीजें है ना इसको आपका वॉलपेपर बना लो and trust me it will be very helpful to you. Say no to mobile. So when I say no to mobile, इसका मतलब ज्यादा लोगों से बहुत ज्यादा इंटरेक्शन करने का जरूरत नहीं है। इतना ये हुआ क्या, अरे मेरा ये बाकी रह गया है, भाई अब जो हुआ है अच्छा हुआ है एंड बस इस बेसिस पे एग्जाम दे रहा है। दो दिन के एक्स्ट्रा स्टडीज के ऊपर कोई बहुत ज्यादा पहाड़ नहीं तोड़ने वाले हो, बट मेंटली अभी स्टेबल रहना जरूरी है। No negativity, no overthinking, neither of it is going to work out. Mobile में अगर बात करनी है तो एक दो फ्रेंड्स होंगे आपके, just talk to them, that's it. ज्यादा लोगों से, यू नो, एक आदत होती है लाइब्रेरी में अपन बहुत सारे लोगों से मिलते हैं and then we keep on discussing unwanted things, कोई मतलब नहीं है उसका। जस्ट अभी जो किया है अच्छी तरह से किया है, जितना किया है, जिसने भी जितना किया ना, आपको किसी और को डराना है ना खुद डरना है। Just stay positive, trust your efforts, trust the results. Efforts डाला है ना आपने, हो जाएगा। डर लग रहा है, याद नहीं आ रहा है, and all of that normal part and parcel of the process है। किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट को पूछ लो, he will tell you the same thing. मैं एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट लास्ट 10 साल से पढ़ा रहा हूँ, आप मेरे को बोलोगे ना सर उसका एग्जाम लिखो, मेरे भी पसीने छूट जाएंगे और मेरे को भी ऐसा फीलिंग आना चालू हो जाएगा, यार ये थियरी याद नहीं आ रहा है एससीएमपी का, यार ये एसएफएम में ये फॉर्मूला याद नहीं आ रहा है। So that's pretty normal. But जब आप आंसर लिखना स्टार्ट करोगे, सबकॉन्शियस माइंड आपको हेल्प करेगा। एंड यहाँ तक आप ऐसे ही तो पहुंचे हो, कौन सा इंटर में या फाउंडेशन में या टेंथ स्टैंडर्ड में, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सारी चीजें याद रहती थी, किसको साइंस और हिस्ट्री ज्योग्राफी याद रहता था? नहीं रहता था ना, but we cleared it, we come till here. बस ऐसे ही आगे भी निकल जाएंगे। Trust your efforts, trust the results. That's the main thing that I want to tell you. And 1.5 days का स्ट्रेटेजी रेडी रखो। वो टाइम पे पैनिक की सिचुएशन नहीं क्रिएट करना है आपको कि अरे यार अभी क्या करूं, ये 1.5 डेज में यार मेरा इतना हो पाएगा क्या। वो एक मेरे हिसाब से वो अगर 4 सब्जेक्ट दे रहे हो और 8 सब्जेक्ट दे रहे हो, जो भी है, वो 1.5 डेज में क्या बुक रिफर करने वाले हो, क्या यूट्यूब पे आपको लेक्चर्स रिवीजन के टर्म पे देखने हैं, क्या खुद के कुछ नोट्स या कुछ हैंडी, अ, राइटिंग प्रैक्टिस रखना है, वो सब चीज का क्लैरिटी होना चाहिए। जैसे ही आप एक एग्जाम देकर आओ, उसके बाद में वो 1.5 डेज जो भी आपने जहां पे भी लिखा हुआ है, just stick to it, follow it, follow that, uh, process and I am sure we will crack it this time. ठीक है, चलो गाइस, स्टे पॉजिटिव। Uh, मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट विशेस। और बाकी आपको कुछ चाहिए let me know in the comments. I hope you guys are motivated and enthusiastic to give your best in the upcoming examinations. Take care. Hasta la vista. Keep smiling. अब गेम यहां पे है, हो गया ये वाला गेम अभी हो गया है, अब गेम यहां पे जीतना है और ये गेम एक ही चीज से जीता जा सकता है, वो है आपकी स्माइल, वो है आपके positive thoughts. Thank you, take care.